आप दो जगाय रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं एक तो कोविन के ऊपर और एक और अरग्यू सेतू एप के ऊपर आप इसको रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं वी पहले मैं आप लोगों को कोविन के ओपर रिघिस्टेशन करना बताशाकता हूं अब दो जगएं पर रिआ रेकिस्टेशन करवा सकते हैं एक तो कोविन की साइट की ओपर जा कर, यह वहर्मिन का साइट है और एक आप रिचिस्टेशन कर चा Siip Fit val at करना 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 अभी सबसे पहले हम को विन वेब साइट के ऊपर सेखेंगे जैसे आप और अपको सबसे पहले यही दिखाए देगा जो आपके सामने स्क्रίν पर आ रहा है फिर यहां पर रजिस्टरर और sign in yourself ये लिखा हुआ आगा जैसे ही इसके ओपर click करेंगे click करते ही आपके सामने सबसे पहले ये box बन के आएगा ये box बन के आएगा यहां पर आपको अपना number लिखने के बाद यहां पर get OTP करने है और OTP आने के बाद जब आपको OTP मिल जाएगा आपको enter OTP करने और verify करने है ये आपको step करने सबसे पहले enter करने के बाद फिर उसके बाद आपके पास यहां पर photo ID proof मांगा जाएगा आप कुछ भी कर सकते हैं यहां पर अपना pen card, अधार card, पहचान पत्र जो आपने यहां पर photo ID proof है वो यहां पर लिखने है फिर उसके बाद उसका number यहां पर लिखने है फिर जो उसमें जो नाम दिया गया as in pen card जैसे यहां पर pen card आपने बोला है तो यहां पर pen card में जो नाम दिया गया वो ही अगर आपने यहां पर अधार card लिखा है तो यहां पर अधार card का ही नाम जो यहां पर था वही अधार का नाम यहां पर लिखने हैं यहां पर आपको जेंडर स्लेक्ट करना है male female others okay registration इसके पर बाद में आते हैं सबसे पहले यहां पर आते हैं यहां पर जो जो भी id proof है आप उसको select कर लीजिए photo id number आपको देना पड़ेगा आपका नाम करना पड़ेगा आपको year of birth और जेंडर जवाब करने के बाद फिर उसके बाद आता है जब आप यह कर देंगे तो आपका सामने यह आ जाएगा लिखकर फिर यहां पर एक schedule आ जाएगा कि schedule कैसे करना है एक और चीज है आप एक नंबर से एक बार अपनी कोई phone number ले लिया तो उस phone number से आप total आप अपने आपको plus में तीन और यानि total चार बंदों को register करवा सकते हैं जैसे यहां पर जो option आ रहा है add plus plus का निशान दे रहा है यानि add more एक और भी आप add कर सकते हैं यानि कि total चार बंदे एक नंबर से register हो सकते हैं तो यहां पर मैं बता सकता हूं कि जब आप add more पे click करेंगे तो add more पे वही same to same process मांगा जाएगा कोई ID मांगी जाएगी जो आप pen card रखेंगे जो भी आप एचान बत रखेंगे किसी दूसरे का फिर उसके बाद वही number वहाँ पे रखना होगा जो उसके अंदर जो id में जो नाम होगा वह जो नाम यहां पर आपने लिख देना है जो जेंडर है वह ष्लेक्ट कर देना है फिर इसके बाद वही same to same process आएगा यहां पर और आप यहां पे add कर सकते हैं अगर आपको एड नहीं करना आप अपने आपको सिंगल ही रेजिस्टर करवाना जाते हैं तो यहां पर उसके बाद क्या प्रोसेस रहेगा या फिर आपने एड कर दिया तो उसके बाद क्या प्रोसेस रहेगा तो आपको क्लिक करना पिर आप कोई सिन जगहां पर रहते हो डेली के अंदर ऑफिर कोई स्टेटट पंजाब घर राजस्तान उत्वी आप जहां पर रहते हो वहान पर यह करना फिर वह करना पिन कोड से भी आप यहां पर एक और ऑप्शन भी है बुक अपॉइंट्मेंट फॉर वैक्शिनेशन अप एक तरीके से आप पिन कोड से भी आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं और सर्च कर सकते हैं यह दो तरीके हैं आपके सामने फिर इसके बाद जैसे आप यह सर्च करोगे सर्च करने के बाद वहां पर आपको जैसे आपने डैली किया डैली लिखे हैं साउथ वेस्ट डैली लिखा और सर्च किया अब जितने टाइप की वैक्षिन को भारा सरकार ने अनुमती दे रखी है, फ्री है, या फिर कोस्ट कितना रुपया उसका लगेगा, कौन सी महेंगी है, कौन सी जस्ती सारी चीज़ों के भी थोड़े दिर में बात करने वाला हूँ, तो इसके बाद जैसे आप यह सेलेक्ट कर ल तो यहां पर आपको बुक कर देना है, सिंपल सी चीज़ है, यहां पर आपको बुक कर देना है, क्या हो गया, डेट हो गया, डेट होने के बाद आप यहां पर देख लिजी कि आपको कौन से होस्पिटल में जाना है, वहां पर आपको दिखाता रहेगा, आप यहां पर अबी मैं प्राइस के उपर आनेवाल हूं अभी कया गरने करने के बाद आपको टाकर यहां पर दिखाना है अभी मैं बताऊंगा कि आप जब vaccine लगाने जाएंगे जो भी आपने तारीक लगी जैसे आने वाले time में को भी 2 तारीक लिख लिए 2 तारीक के बाद 11 से लेके एक बुज़े तक इसमें time में लगा सकते हैं इतना टाइम है आपके पास तो इस टाइम स्लोट को आपने किया तो जब आहां पर जाएंगे उस होस्पिटल में वहां पर क्या परबंद होने वाले अभी आ रहा हूं उसके उपर में तो यह जब आपके सामने आ जाएगा फिर इसके बाद यह जो एक आरोग्य सेतु एप के और नंबर प्रोसीड तो वैरिफाई सेम तुसें वही प्रोसेस चलने वाला है इसके अंदर जो अभी आप लोगों को मैंने उसके अंदर बता है यह आरोग्य सेतु एप कर गया फिर आप बात करते हैं वैक्सिन सेंटर पर क्या होगा वैक्सिन सेंटर पर जब आप जाएं वेटिंग एरिया में भेजने के बाद वहां पर आपको थोड़ी देर वेट करवाया जाएगा फिर वेटिंग एरिया के बाद फिर आपको वहां पर वैक्सिनेशन एरिया में ले जाए जाएगा वहां पर आपको वैक्सिन लगाए जाएगी और वैक्सिन लगाने के बाद आपको आदा घंटा रखा जाएगा कि कोई side effect तो नहीं है कोई बीमारी तो और नहीं हो रही वैसे ऐसे कुछ नहीं है जो vaccine है वो बिल्कुल free है फिर भी free कहा मतलब कि कोई भी side effect नहीं हो रहे हैं बहुत असरदार vaccine है कोई भी ऐसा कुछ नहीं है फिर फिर भी आपके उपर 30 मिनट तक निगरानी रखी जाएगी इसके बाद vaccine का असर कब से कब शुरू होगा वैसे एक या दो दिन के अंदर असर दिखना स्टार्ट हो जाएगा लेकिन असली असर 14 दिन के बाद आपको नजराने लगेगा अब मैं बता देता हूँ कि vaccine कौन कौन सी है बाहर सरकार ने जो नमती दे रहे हैं एक है co vaccine और एक है cove shield एक महंगी है यह महंगी है यह सस्ती है अभी आ रहा हूँ इसके महंगी सस्ती के उपर तो पहला dose लगाने के बाद आप दूसरा dose कब लेंगे दूसरा dose आप 28 से 42 दिन के बीच में आपको दूसरा dose लेना होगा यह co vaccine है cove shield का क्या है cove shield का पहले dose लगाने के बाद दूसरा जो dose होगा वो 42 दिन से 56 दिन के बीच के अंदर आपको लेना पड़ेगा अब वो किन सुविधा किसके लिए मिलेगी देखो वो किन सुविधा का मैं बता देता हूँ वो किन सुविधा का मतलब होता है ऐसा नहीं है कि आप गए और सीधा 18 साल देखे 18 साल और जो 45 साल से जो नीचे नीचे है 45 साल से जो नीचे नीचे है तो वोकिन सुविदा कि इसको मिलेगी वोकिन सुविदा का मतलब है जो 45-a5% chce checklist? में जाने के बाद व Aww वह उपिटल में जानी के बाद वह प्रतु के वह एक्सिन लगवा सकते हैं यह downsend dood Until day यह 18 अई उपर जो एकुम्हें के संनगों के लिए सविधा नहीं है यह सिरव तिक तालिस में लोगों के लिए ही है अब बात आती है पैसे की जो क्यों कि पैसा सबसे बढ़ा हुई है किसको कितना देना पड़ेगा कहां क्या लगेगा अभी देखो भारत सरकार ने कहा है कि हम जो 18 साल से जो उपर है और 45 साल से जो नीचे के ड्रोग है इन से हम रुपया लेंगे बाकि के लिए संपूर्ण भारत में free रखी गई थी संपूर्ण भारत में cost free थी जो 45 PLUS के जो लोग थे उनके लिए वैक्शन बिल्कुल free थी अब free कि इनके बिए नहीं है वो 18 से लेके 45 के बीच के लोग है उनके लिए नहीं है लेकिन भारत सरकार ने कहा है कि जो राज्ये चाहें तो वहाँ पर वो चीज फ्री ये जो वैक्सिन है वो फ्री रख सकते हैं तो वहाँ पर जो फ्री रखी गई है अब तक 24 राज्ये जो है यूनिन टेरिटरी और 24 राज्ये हैं उन्होंने काया कि हम यहाँ पर free रखने वाले हैं, उनमें free रखने वाले हैं का मतलब है कि आप जाएगे, इन राज्यों में, अगर आप ये जो 24 राज्ये हैं, महराष्टरा, हिमाचल परदेश, राज़स्तान, दिल्ली, बिहार, जारकंड, पंजाब, हरयाना, सिक्किम, पश्चिमंगाल, असम, गोवा, कम अगर आप इन में आते हैं, तो आपकी free of cost है, आपको कोई भी रुपया नहीं देना पड़ेगा, और क्या पता, आने वाले टाइम में कुछ और राज्ये जो हैं, जितने बचे वई राज्ये हैं, वो शायद अब तक free कर चुके हैं, मैं अब तक की बता रहा हूं, आप आप एक्सिन लगाएं, बुखार है, खांसी एनर्जला है, तो आप टिका न लगवाएं, बाकि ऐसा कोई भी इसमें side effect, मतलब कि कोई और भी चीज़े इसमें नहीं बताएगी, आप एक्सिन क्यों न लगवाएं, या पिर simple सी चीज़ा है, आप बिल्कुल ठीक है, ऐसी को बुखार, ये तो कोई normal सी चीज़ है, मैंने जितना सुना है, जितना मैं देख रहा हूँ, बुखार होना बहुत normal सी चीज़ है, एक दो दिन बुखार होगी, वो वापस ठीक हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, बाकि help line इन्हों नहीं आपर दी है, कि आप इस पे call कर सक सिरुफ और सिरु गौवर्मेंट होस्पिटल में फ्री है, ये प्राइवेट होस्पिटल में फ्री नहीं है, कहीं आप पहुंच जाओ कि सरकार ने फ्री कर दी है, तो आप प्राइवेट में चले जाओ, प्राइवेट में नहीं है, गौवर्मेंट में है, आप गौवर्म तो यहां पर इसी को देख लेना और यहां जो इन दोनों की साइड इफेक्ट बताएंगे दोनों में सरदर होना तो बिल्कुल नॉर्मल सी बात है तो बुखार के लिए ऐसी कोई टैंशन वाली बात नहीं है यहां पर कुछ आकड़े मैंने दी हैं कि यहां कौन से कितने राज्यों को सरकार दे रही है कंपनी कितने रुपे में दे रही है तो इसमें आपको कोई बेंटरस्ट होना नहीं चाहिए